आज हम आए हैं जमसेदपूर का बिरला टेंपल जो गोलमूरी के पास है तो यह मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जो जमसेदपूर का बिरला टेंपल है वो कैसा है लेकिन मेड़े दुख की बात है कि यह जो टेंपल है यहाँ पूजा नहीं हो रहा है और जो मंदिर है यह पुरा लगभग काफी सालों से बंध है आधा काम होके यहाँ मंदिर रुख गया है चलिए हम आपको मंदिर घुमाते हैं पूरा मंदिर लाल इंटा से बना है देखिए इसका जो डिक्जेन है साउत का जितने मंदिर है उस टाइप का डिक्जेन खाईए तो हम अभी मंदिर का अंदर जा रहे हैं मंदिर पर आप देखो जो दूर से लगभग जगरनात मंदिर जैसे दिखता है यह मंदिर का इंसाइड है हम अंदर जा रहे हैं अभी मंदिर का अंदर पूरा अंदेरा लगभग था और कबुतर का तो बहुत ही वहाँ पर कबुतर का घुसला थै लगभग मैं बहुत करीब हजारों कबुतर होंगे अंदर यह मंदिर के अंदर से हम उन्हें कुछ वीडियो करने की कुशिस के देखे कितना उंदेरा है तो फीर एसे हम फिर मतलब मंदिर का हम भाहर आए बहर आने के बाद मतलब जैसे लगए कि हमने कोई अंदेरा गुफा से बहर आ गया एसे लग रहा था यह मंदिर का राइट साइड है, राइट साइड में हम घुमने आपको दिखाने दिखा रहे है, यह मंदिर का राइट साइड का है यह मंदिर का जो बाउंडरी आप देख पा रहे होंगे, काफी बड़ा एरिया में यह मंदिर है, हम तो कोई थे नहीं कि हम मंदिर के बारे में किसको पुच्तास करते हैं यह मंदिर के लेफ्ट साइड में लेफ्ट हैड का हिए जो हिस्सा आप देखें मंदिर का लेफ्ट साइड में है देखें इस मंदिर का जो उचाई है कितना हाइट है, काफी हाइट था साम प्लेस था और यह बता दू मंदिर में वहाँ पर अंडरगाउंड भी है निच्छे यह हमने मंदिर का निच्छे हम आगये हैं जो देखें मीच्छे वो अंडरगाउंड है ठीक मंदिर के राइड शाय निच्छे में यह मंदिर है चोड़ा सा मंदिर है लेकिन कोई सभी मंदिर में भगवान का मुर्ती नहीं है ना कोई फोटो है मंदिर आधा बनके रुख गया है और लगभग फिनिसिंग काम कुछ भी हुआ नहीं है प्लास्टर का काम भी कुछ हुआ नहीं है लेकिन जो भी हुए हैं काफी फिनिसिंग था बहुत ही फिनिसिंग था यह देखिए कितना सुंदर सा डिकजेन बना हुआ है लेकिन वह पेंट हुआ नहीं है कलरिंग नहीं हुआ है फिर हम जा रहे हैं जो मंदिर का लेफ ठाइट में जो छोड़ा से मंदिर है वहां पर हम आप जा रहे हैं आपको दिखाने देखिए कितना अच्छा फिनिसिंग वार्क वाया है जितना मतलब डिक्जाइनिंग किया गया है बहुत ही सुन्दर था बहुत ही अच्छा था लेकिन अगर पेंटिंग किया जाता अगर अगर कलर में करते तो काफी सुन्दर लगता बहुत ही अच्छा लगता यह देखिए, मंदीर के सद्रीख रहा, दूर से, लेकल में दुखीए बात है, कि यहा पर कोई मंदीर अनडेवलपमेंट होकर रुख गया अ फिर हमको मालूम पड़ां कि जी मंदीर के सामने कुछ धर खाषँ जांथरी ले सकते हैं जैसे भी पांच बज गया वहाँ पर तो कुछ बच्छे लोग वहाँ पर खेलने आ गए थे अब देख पा रहे होंगे जब वहां मंदिर को गए थे चार बजे गए थे लिए वीडियो करने के लिए भोती सांथ फ्लेश से काफी थंडा भी था तो इसलिए बच्छे लोग वहाँ पर बेट रहते टाइम पस कर रहते लेकिल अकेले जाना मुझे लगता अंसेफ लगा देखें मंदिर दूर से के इतना अच्छा दिख रहा है तो अभी हम जाएंगे जो मेरा नेक्स वीडियो है वहाँ पर हम जो इस मंदिर के पास जो कॉलोनी है हम उस कॉलोनी से एक सीनियर के हमारा बात हुआ हम उसे कुछ मंदिर का जादा जानकरी लेंगे ओके थैंक यू अल दिवेस्ट और बाबाए